दिल्ली में Gangster और उनके गुर्गों के Connection को तोड़ने के लिए एक विशेष अभियान चलाया गया। पिछले कुछ दिनों के दौरान Tihar Jail, मंडोली जेल और रोहिणी जेल सहित दिल्ली के अन्य जिलों में विशेष सर्च ऑपरेशन ड्राइव चलाया गया। तिहाड़ जेल प्रशासन द्वारा कैदियों के पास मोबाइल होने की संभावना के मद्देनजर सर्च ऑपरेशन किया गया। कैदियों के पास से सर्च ऑपरेशन के दौरान करीब 243 मोबाइल फोन जब्त किए गए। 1 अप्रैल से लेकर 15 अक्टूबर तक यानी कि करीब 197 दिनों तक विशेष जांच पड़ताल अभियान चलाया गया है। तिहाड़ जेल के वरिष्ठ सूत्र के मुताबिक जल्द ही तिहाड़ जेल और मंडोली जेल में नए जैमर मंगवाए जाएंगे जो मोबाइल फोन पर शिकंजा कसेगा। शंकर संवाददाता साथ जुड़ गए हैं। शंकर, इन दिनों मोबाइल फोन के यूज का बहुत ज्यादा प्रचलन चला है जेलों से, इसके लिए अब क्या कुछ आगे किया जाएगा, क्या बातें सामने आई हैं शंकर?
देखिए, पिछले कुछ समय के दौरान में जिस तरह से लगातार तिहाड़ जेल के अंदर और इसके साथ साथ दिल्ली स्थित मंडोली जेल की बात करें, रोहिणी जेल की बात करें, तो वहां पर जिस तरह से लगातार उन कैदियों के आसपास में तमाम जांच पड़ताल की गई, जो जिसका संबंध जो है किसी गैंगस्टर के गैंग से या जो खुद गैंगस्टर रहा हो, तो उसके आसपास में सर्च ऑपरेशन की कार्रवाई को अंजाम दिया गया, जिसके तहत इन मोबाइल फोन को जब्त किया गया है। और इसके साथ ही तिहाड़ जेल प्रशासन इस मामले पर भी जुटी है कि अभी पिछले कुछ समय के दौरान में जिस तरह से कई गैंगस्टर्स का और जिस तरह से बाकायदा मोबाइल फोन का उनके द्वारा प्रयोग करने की जो जानकारी जिस तरह से निकल के सामने आई थी, लिहाजा इन तमाम मामलों की गंभीरता को देखते हुए इस मामले पर तिहाड़ जेल और इसके साथ साथ दिल्ली के अन्य जेलों में पिछले कुछ दिनों से लगातार सर्च ऑपरेशन और इसके साथ साथ जो सर्विलांस का जो काम है वो उसको आगे बढ़ाया गया। और इसके साथ ही जेल के अंदर में कोई मोबाइल फोन प्रयोग ना कर सके, इसके लिए आने वाले दिनों में कुछ नए जैमर्स जो हैं वो भी बाकायदा मंगाए जा सकते हैं। और जैमर्स के मंगवाने से ये हो सकता है कि जो भी जो फोन को अगर कोई प्रयोग करने की कोशिश भी करेगा तो वो नहीं कर सकता है। तो इन तमाम चीजों को ध्यान में रखते हुए इस तमाम गतिविधियां जो हैं वो की जा रही हैं और कहा जा सकता है कि आने वाले दिनों में इस मामले पर कुछ और भी नए उपकरण जो हैं इन जेलों में देखे जा सकते हैं। जी।
बहुत शुक्रिया शंकर जानकारी साझा करने के लिए। बहराइच में हाई अलर्ट। जी हां, बहराइच में जुम्मे